Hey crypto fans, welcome to Bitcoin Battalion YouTube channel, जहां पर हम क्रिप्टो एंड ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी के बारे में चर्चा करते हैं। और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे NEAR EVM के बारे में और जानने की कोशिश करेंगे कि कैसे NEAR का EVM जो है Ethereum के EVM से बहुत एडवांस है और सस्ता भी है। तो चलिए इस वीडियो को हम शुरू करते हैं, लेकिन उससे पहले हम समझेंगे कि EVM क्या है। अगर आपको नहीं पता EVM क्या होता है तो EVM stands for Ethereum virtual machine. अगर मैं आपको आसान भाषा में इसको समझाऊं, बेसिकली आप बिटकॉइन ब्लॉकचेन को ले लो, जहां पर हम सिर्फ और सिर्फ ट्रांजैक्शन करते हैं, यानी कि बिटकॉइन ब्लॉकचेन को यूज करके आप पैसा भेज सकते हो और पैसा रिसीव कर सकते हो, ठीक है। और बिटकॉइन के ब्लॉकचेन के अंदर जो भी नोड्स हैं, सिर्फ और सिर्फ वो ट्रांजैक्शन को वेरीफाई करते हैं और नए ब्लॉक्स क्रिएट करते हैं, उनका वही काम है। लेकिन Ethereum ब्लॉकचेन के अंदर थोड़ा डिफरेंट है, क्योंकि Ethereum ब्लॉकचेन सिर्फ और सिर्फ ट्रांजैक्शन को वेरीफाई करने के लिए नहीं बनाया गया था। Ethereum ब्लॉकचेन बनाया गया था स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट्स रन करने के लिए, डैप्स बनाने के लिए और बहुत सारा कुछ सॉफ्टवेयर के ऊपर काम करने के लिए। तो आप बेसिकली बोल सकते हो कि Ethereum blockchain is software platform based on blockchain. तो Ethereum ब्लॉकचेन के अंदर जो नोड्स हैं वो ट्रांजैक्शन के साथ साथ सॉफ्टवेयर को भी प्रोसेस करते हैं। तो इसीलिए ये जो सॉफ्टवेयर को प्रोसेस करते हैं, ये जो नोड, इनको लेके जो नेटवर्क बनता है उसको EVM बोला जाता है। समझे? फिर ठीक है। तो हम अभी देखते हैं कि EVM के जो इम्पोर्टेंट रोल Ethereum ब्लॉकचेन के अंदर क्या-क्या है। तो जो पहला रोल है वो नेटवर्क को सिक्योर रखने में हेल्प करता है, ठीक है। ये नेटवर्क को DOS attack, 51% attack, long chain attack, ये सब अटैक से बचाता है। फिर एग्जीक्यूशन पार्ट को भी Ethereum ब्लॉकचेन के अंदर ये संभालता है। एग्जीक्यूशन पार्ट क्या है? आप अगर कोई स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट बनाते हो, फिर डैप्स बनाते हो, तो उसके अंदर जो आप प्रोग्राम करते हो या फिर कॉन्ट्रैक्ट के अंदर जो आप लिखते हो कि ये ये कंडीशन सेटिस्फाई होने से ही पेमेंट मिलेगा, तो उसको वेरीफाई कौन करता है? मतलब ये ये ट्रांजैक्शन जो हुआ है तो ये ये कंडीशन सेटिस्फाई करके ही हुआ है, तो इसको कौन वेरीफाई करता है? क्योंकि अगर आपने आपके दोस्तों को पैसा भेजा अंडर ए स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट, तो आपने कुछ कंडीशन बनाया, तो वो कंडीशन वेरीफाई होने से ही आपका जो पेमेंट है आपके दोस्त को मिलेगा। तो जो दोस्त को मिलने से पहले पेमेंट एक थर्ड पार्टी के पास रहता है नेटवर्क में, वो कहाँ पे रहता है? वो EVM ही मैनेज करता है और कंडीशन सेटिस्फाई होने के बाद EVM ही उस पैसे को आपके फ्रेंड के पास ट्रांसफ़र करता है। तो EVM ये पर सब काम करता है। और उसके बाद ये डेवलपर्स को एक सैंडबॉक्स एनवायरनमेंट प्रदान करता है, जहाँ पर डेवलपर्स अपने सारे जो एक्सपेरिमेंट्स है, ट्रायल्स हैं, वो वहाँ पे कर सकते हैं on the network but independent. फिर ये जो नेटवर्क के अंदर कितना ट्रांजैक्शन फी लगेगा, कितना ट्रांजैक्शन टाइम लगेगा, ये सबको कैलकुलेट भी EVM करता है। अगर आप एक ट्रांजैक्शन किए Ethereum ब्लॉकचेन के अंदर और आपने ज़्यादा गैस फी दे दिया, तो आपका जो गैस फी बचता है तो आप रिटर्न उसको आपके अकाउंट में कौन भेजता है? वो EVM ही भेजता है। या फिर आपको कौन बोलता है कि आपका ट्रांजैक्शन में इतना गैस फी लगेगा या फिर इतना टाइम लगेगा, ये सब EVM ही कैलकुलेट करके आपको बोलता है। तो EVM का ये ये रोल इम्पोर्टेंट रोल है जो Ethereum ब्लॉकचेन के अंदर वो अदा करता है। फिर हम देखते हैं कि Ethereum ब्लॉकचेन जो है वो बहुत पुराना ब्लॉकचेन है, क्योंकि वो 2013 में लॉन्च हुआ था। तो इसी के कारण Ethereum के EVM के अंदर बहुत सारे लिमिटेशंस भी हैं। तो पहला लिमिटेशन क्या है कि ये बहुत ही कॉस्टली है। अगर आप Ethereum के अंदर कोई स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट रन करते हो तो smart contract basically series of transaction को करता है, तो इससे आपको बहुत सारे गैस भी आपको देना पड़ सकता है। तो इससे क्या होगा कि आपका खर्चा ज़्यादा आएगा, क्योंकि अगर आप अभी देखोगे कि Ethereum ब्लॉकचेन में अगर कोई छोटा सा ट्रांजैक्शन करते हो तो आपको एक डॉलर से टेन डॉलर तक ट्रांजैक्शन फी लग जाता है। तो अगर आप सीरीज ऑफ ट्रांजैक्शन करोगे तो आपको तो थाउजेंड डॉलर्स में आ जाएगा सिर्फ और सिर्फ गैस फी। फिर ये स्लो है, आपको पता है कि Ethereum ब्लॉकचेन इनस्केलेबल है, यानी कि अगर बहुत सारे लोग Ethereum ब्लॉकचेन में आ जाएंगे उसको यूज़ करने के लिए तो ये स्लो हो जाता है। तो इससे तो आप ऐसे नहीं है कि आप एक डैप बनाया तो लाखों लोग उसको यूज़ करेंगे, ऐसा तो नहीं हो सकता। लोग सिर्फ डैप को पकड़ के बैठ जाएंगे कि ये ट्रांजैक्शन क्यों नहीं हो रहा है, टाइम इतना क्यों लग रहा है, ये सब कुछ आपको देखने को मिल सकता है। फिर हाई थ्रूपुट है, मतलब अगर आप कोई ट्रांजैक्शन करते हो तो वहाँ पे एक ही ट्रांजैक्शन को सारे नोड्स मिलके वेरीफाई करते हैं, ये पैरेलली ट्रांजैक्शन को नहीं कर पाता, तो इसीलिए हाई थ्रूपुट है। फिर लो ट्रांजैक्शन फाइनलिटी टाइम आपको मिलता है Ethereum ब्लॉकचेन में। अगर आप कोई ट्रांजैक्शन करते हो तो आठ मिनट दस मिनट तक भी एक ट्रांजैक्शन कंफर्म होने के लिए लग जाता है। तो इससे क्या होगा, अगर आप सीरीज ऑफ ट्रांजैक्शन करते हो और जो ट्रांजैक्शन फी आप दोगे हाई तो दोगे, लेकिन आपको टाइम भी आप दोगे, मतलब हाई टाइम भी लेगा, उसके साथ कैश फी भी हाई लेगा, समय भी बर्बाद पैसा भी बर्बाद।
ठीक है, तो अभी जानते हैं कि NEAR का EVM क्या है। NEAR EVM कुछ नहीं, सिर्फ वो भी Ethereum वर्चुअल मशीन है, लेकिन वो NEAR Blockchain के अंदर होगा। ठीक है, मतलब NEAR के जो नोड्स होंगे ये सारा कुछ वो संभालेंगे NEAR Blockchain के अंदर। ठीक है, और ये बहुत ही एडवांस होगा in compare to Ethereum blockchain, और हमको बहुत सारे बेनिफिट्स भी यहाँ पे मिलने वाला है। तो चलिए देखते हैं कि हमको क्या-क्या बेनिफिट्स मिलेगा अगर हम NEAR Blockchain के अंदर जो EVM है उसको यूज करेंगे तो। तो जो पहला बेनिफिट्स हमको मिलेगा, ये हमारा थाउजेंड से लेके टेन थाउजेंड एक्स तक ट्रांजैक्शन फी को सेव करेगा। मतलब हम बहुत सारे गैस भी यहाँ पे बचत करने वाले हैं। Ethereum के ब्लॉकचेन के अंदर जो EVM है वो हमारा गैस फी को वेस्ट करता था, लेकिन यहाँ पे हम उसको सेव करेंगे। फिर ये टेन एक्स फास्टर है थ्रो आउटपुट के मामले में इन कंपेयर टू Ethereum. अगर आप Ethereum एक ट्रांजैक्शन करते हो, NEAR में आप दस ट्रांजैक्शन कर सकते हो। और ये एक श्रेड ब्लॉकचेन है, श्रेडेड ब्लॉकचेन में बहुत सारे ब्लॉकचेन है, और जैसे ही ब्लॉकचेन ग्रो करेगा ट्रांजैक्शन स्पीड उसी तरह से बढ़ता जाएगा, क्योंकि ट्रांजैक्शन सब पैरेलल ही होंगे। अगर आपको श्रेडेड ब्लॉकचेन के अंदर या फिर NEAR के जो श्रेडेड डिज़ाइन है उसके बारे में अगर आपको डीप नॉलेज चाहिए, आप कमेंट कर सकते हो। मैं उसका जो श्रेड डिज़ाइन है उसके बारे में एक डिफरेंट और नया वीडियो आपके पास लेके आऊँगा। फिर <clears throat> NEAR Blockchain के अंदर जो अभी आप एसेट बनाओगे EVM को यूज करके, वो फुल्ली कंपैटिबल होंगे Ethereum ब्लॉकचेन के अंदर। मतलब आप Ethereum ब्लॉकचेन में भी जाके उस एसेट्स को रन करवा सकते हो। स्मार्ट कॉन्ट्रैक्ट हो गया, फिर डैप्स हो गया, उसको Ethereum ब्लॉकचेन में जाके भी चला सकते हो, आपको कोई दिक्कत नहीं होगा। तो अभी जानते हैं कि अब जो NEAR का EVM है वो एक्चुअली वहाँ पे एग्जिस्ट में है या फिर आने वाला है। तो दोस्तों अभी NEAR का जो EVM है वो अभी तक लाइव नहीं है, लेकिन बहुत ही जल्दी वो आने वाला है। इस मार्च के एंड तक वो अपने टेस्ट नेट को लॉन्च करेंगे और आप जाके वहाँ पे टेस्ट कर सकते हो। वहाँ पे बहुत सारे बाउंटीज आएंगे जिसको हम बग बाउंटी बोलते हैं, वहाँ पे जाके आप देख सकते हो, रिवार्ड अर्न कर सकते हो या फिर ट्रायल के लिए आपको रिवार्ड मिल सकता है। वो सारा कुछ आप कर सकते हो मार्च के एंड के बाद जब EVM लॉन्च होगा NEAR Blockchain के अंदर। तो अगर आपको ये सारा कुछ ट्रैक करना है कि EVM आया कि नहीं, NEAR Blockchain के बारे में और कुछ आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए, अपडेट्स चाहिए, तो आपको मैं सजेस्ट करूंगा कि आप NEAR को फॉलो करें। और अगर आप इंडियन कम्युनिटी को फॉलो करना चाहते हैं NEAR का, तो बेसिकली उनको भी फॉलो कर सकते हैं, क्योंकि NEAR का जो इंडियन कम्युनिटी है वो डेडिकेटेड है इंडियन पीपल के लिए, और वहाँ पे वो ट्रांसलेटेड आर्टिकल्स, ट्रांसलेटेड वीडियो और हिंदी में वीडियो भी बनाते हैं। तो और आप इजीली वहाँ पे अपने लैंग्वेज में सपोर्ट ले सकते हो। तो अगर आप उनको फॉलो करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में सारा लिंक मैंने दे दिया है, आप जाके उन सारा को फॉलो कर सकते हो। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो इसको लाइक करना ना भूलें और इस तरह का और भी वीडियोस देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना भी ना भूलें और उसके साथ साथ घंटी का आइकन को भी दबाना ना भूलें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।